दोस्तों नमस्कार, आज मैं आपको दिखाने वाला हूं IGI Airport का बहुत बड़ा ऑक्शन। देखिए हमेशा क्या होता है, आज भी ऑक्शन चल रहा है और कल भी है। देखिए 12 तारीख को भी है, 13 तारीख को भी है, और आने वाले अभी जो मैं वीडियो बनाने जा रहा हूं, ये जो इन्फॉर्मेशन देने जा रहा हूं वो आने वाले ऑक्शन का है। तो आइए अब हम चलते हैं और देखते हैं कि ये जो आप वीडियो देख रहे हैं ये सब का सारा माल एयरपोर्ट पे ऑक्शन होता है। ये सारा माल होता क्या है कि देखिए ये होता क्या है कि विदेश से कुछ लोग सामान मंगवाए, जैसे मैंने अगर कुछ सामान IMPORT कर लिया और क्या हुआ कि मुझे नॉलेज नहीं था या मुझे उसकी हमने ड्यूटी नहीं भरी या हमने उसको छुड़ा नहीं पाए, तो उसमें क्या होता है, उसको क्या होता है वो बाद में ऑक्शन किया जाता है। हालांकि सब कस्टम के अंडर में आता है, उस पे जो CUSTOMDUTY बनती है, जो हम प्राइस खरीदते हैं उस पे CUSTOMDUTY जाता है, लेकिन वो सब उस प्राइस में इंक्लूड होता है, सिर्फ जीएसटी हमें एक्स्ट्रा देना होता है। तो आइए दोस्तों अब चलते हैं, ये ऑक्शन देखते हैं। पहले ये जो वीडियो है आप देखिए, जो कि शूट किया गया है वीडियो, ठीक इससे पहले जो ऑक्शन जो निकला हुआ है उसका है, और ठीक इसी तरह से आगे भी ऑक्शन इसी तरह से होता रहेगा। तो अभी जो हम बात करने वाले हैं 19 तारीख को बहुत बड़ा ऑक्शन है और उसके बारे में हम बात करेंगे। यदि आप भी इंटरेस्टेड है तो बहुत सारा प्रोडक्ट है, आइए और देखिए और ऑक्शन देख करके आप खरीद सकते हैं। तो ये जो आप ऑक्शन देख रहे हैं ये एयरपोर्ट पे होता है और हर जगह जहां भी इंटरनेशनल एयरपोर्ट है, जहां भी कार्गो रुके हुए हैं, वहां हर जगह पे ये ऑक्शन किया जाता है। ऑक्शन <clears throat> का पूरा विभाग है गवर्नमेंट का, उसमें हम लोग क्या करते हैं, आपका रजिस्ट्रेशन कराते हैं, आपको प्रैक्टिकली ट्रेनिंग देते हैं, आपको एक ट्रेनिंग देते हैं, प्लस पूरे एक साल तक जैसे ऑक्शन डिक्लेयर होता है वैसे हम आपको भेज देते हैं। और जब आप रजिस्टर्ड कर लेते हैं तो आपके पास भी लिस्ट आता रहता है और आप भी वहां से देख सकते हैं। तो ये सब जो लॉट देख रहे हैं, ठीक इसी तरह से क्या होता है कि एक ऑक्शन का इंस्पेक्शन का डेट होता है और एक माल खरीदने का डेट होता है। तो इंस्पेक्शन के डेट पे जाकर के आप पहले माल देखते हैं और ऑक्शन के डेट पे बिड लगा के आप माल को खरीदते हैं। तो ध्यान रखिए दोस्तों, जिस डेट पे इंस्पेक्शन है उसी डेट पे आप जा सकते हैं, ना ही उसके बाद में ना ही उसके पहले। और जाने के लिए आपको ऑक्शन विभाग में रजिस्ट्रेशन करना अनिवार्य है। अगर रजिस्ट्रेशन नहीं है तो आप ये माल नहीं देख सकते हैं, तो ध्यान रखिए दोस्तों। और रजिस्ट्रेशन होने के लिए जो मैंडेटरी है वो आपके पास जीएसटी होना चाहिए। अगर जीएसटी नहीं है तो बस ये आपके लिए देखने का चीज है, बस देखिए दूर से, आप इसमें अपना टाइम वेस्ट ना करें। यदि आपके पास जीएसटी है और एक छोटे शॉपकीपर है तो आइए हमारे साथ जुड़ के आप काम कीजिए, हम आपको प्रॉपर गाइड करेंगे, हम आपका रजिस्ट्रेशन कराएंगे और आपको प्रैक्टिकली ट्रेनिंग देंगे कि आप कैसे खरीद पाएंगे गुड्स। तो नमस्कार, मैं DHEERAJPANDEY स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल में। तो आइए अब हम बात करते हैं आने वाले ऑक्शन की। तो ये जो ऑक्शन है दोस्तों, ये है यूपीएस एक्सप्रेस प्राइवेट लिमिटेड का। यूपीएस एक कुरियर कंपनी है, कुरियर और कार्गो कंपनी, जो कि विदेश से सामान लाने के लिए काम करती है। तो इनके पास बहुत सारा प्रोडक्ट आया हुआ है। अब बहुत सारे प्रोडक्ट जो गुड्स जो डिलीवर नहीं हुए इनके क्लाइंट के पास, उन्हीं सब वो प्रोडक्ट का ऑक्शन हो रहा है। कर यूपीएस रहा है, हो, थ्रू एमएसटीसी के हो रहा है। और जो भी माल खरीदेंगे हम, जो बिड लगाएंगे, उसी से, उसी के अंदर से CUSTOMDUTY जमा होती है और उसके ऊपर जो बिड आप लगाएंगे उसके ऊपर आपको जीएसटी जमा करना होता है। तो दोस्तों ये देख, देख लीजिए कि ये जो टोटल जो 19 तारीख को ऑक्शन है उसमें जो टोटल है 29 लॉट है। और ये सिर्फ उन, ये 19 तारीख को नहीं है, हर महीने में आप इस महीने की अगर बात करेंगे तो ऑलरेडी 3-4 ऑक्शन हो चुका है सिर्फ IGI Airport पे। और भी बहुत सारे जैसे कलकत्ता एयरपोर्ट, चेन्नई, बैंगलोर, मुंबई, इन सब जगहों पे जितने एयरपोर्ट है हर जगह होते रहते हैं। हम लोग वीडियो नहीं बनाते हैं, लेकिन जो भी हमारे क्लाइंट रजिस्टर्ड है उनको हम वो लिस्ट भेजते रहते हैं ताकि उनको नॉलेज हो। अगर आप एक यंगस्टर हैं और इस काम में अपना हाथ आजमाना चाहते हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप हमारे साथ जुड़िए। जीएसटी नहीं है कोई बात नहीं है, आप सीखिए, पहले काम को सीखिए और उसके बाद इसको सीख करके करेंगे, आपको बहुत फायदा होगा। और खास करके एयरपोर्ट पे और यूपीएस वगैरह में तो प्राइस भी पहले बता दिया जाता है कि इतने प्राइस है। और उसके बाद आपको, जैसे कि मैं आपको बता दूं, <clears throat> जैसे कि मैं आपको कुछ एक दो आइटम का डिटेल भी मैं आपको बता देता हूं। और <clears throat> अभी प्राइस डिक्लेयर नहीं हुआ है, जैसे 19 को है तो उससे एक या दो दिन पहले हो सकता है प्राइस डिक्लेयर हो जाए, या ना भी हो तो आपको एक रुपए से बिड स्टार्ट होगा, वहां से लगाना है। अगर डिक्लेयर हो जाएगा तो ध्यान रखिए जितनी प्राइस डिक्लेयर होती है ना, मार्केट के 1/4 होगा मेरे हिसाब से, जितना अभी हमने देखा है। जैसे मान लीजिए कोई 1 लाख का प्रोडक्ट है तो 25 या 30 हजार रुपए आपसे मांगे जाएंगे, लेकिन जो और लोग आएंगे हो सकता है उसको अगर उनको लगता है कि बाहर 1 लाख का है तो और भी बिड बढ़ा करके वो ले सकते हैं जहां तक वो लेना चाहते हैं। तो दोस्तों आइए अब हम जानते हैं टोटल क्या-क्या है इसमें। जो अभी तक आप वीडियो देख रहे हैं ये सब ठीक एयरपोर्ट के ऑक्शन का ही है, जो पहले आ, हमारे कलीग्स हैं, आ, कलीग हैं जो हमारे दीपांकर जी हैं उनके द्वारा बनाया गया था। और अभी क्या होता है हर ऑक्शन के मतलब जिस दिन विजिट डेट होता है उसके अगले दिन हमारे पास बहुत सारा फोटो और पिक्चर आ जाता है, क्योंकि अब हमारे पास जो है 500 क्लाइंट्स हैं, तो वो 500 में से बहुत सारे लोग जाते आते रहते हैं, तो वो हमें पिक्चर प्रोवाइड कराते हैं। लेकिन वो पिक्चर हम क्या करते हैं, शेयर नहीं करते हैं तब तक जब तक ऑक्शन नहीं हो जाता। ऑक्शन हो जाएगा तब आप हमारे टेलीग्राम चैनल पे जाके वो पिक्चर और वीडियो आप देख पाएंगे। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, आप हमारे चैनल से जुड़ सकते हैं, टेलीग्राम चैनल से। तो आपको ये फायदा होगा कि अगर किसी ऑक्शन में आप नहीं जा पा रहे हैं तो उसका फोटो वीडियो ऑक्शन के बाद आएगा। देखिए ऑक्शन के बाद हम इसलिए शेयर करते हैं ताकि देखिए हमारा क्लाइंट गया है, मेहनत किया है और वो फोटो वीडियो किसी और को पहले ही मिल जाएगा तो वो क्या होगा कि वो माल दूसरा कोई खरीद सकता है। इस वजह से हम लोग पहले शेयर नहीं करते, हम लोग बाद में करते हैं, एक दिन बाद में, तो ताकि हमारे क्लाइंट के साथ कोई दिक्कत ना हो, उसका जो मेहनत है वो पानी में ना जाए। तो दोस्तों इस तरह के रिलेटेड इंफॉर्मेशन हम आपको पूरे साल तक देते रहते हैं। और ये इस तरह के ऑप्शन सिर्फ IGI DELHI एयरपोर्ट या सिर्फ इस महीने नहीं है, पूरे साल चलता रहता है। और इस तरह के कई सारे एयरपोर्ट है, कई सारे कस्टम स्टेशन है, कई सारे सीएफएस है, कई सारे आईसीडी है, जो हमारे पुराने वीडियो जाके देख सकते हैं। ऐसा मतलब बहुत सारे प्रोडक्ट जो भी IMPORT और EXPORT होता है, हर प्रोडक्ट का कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं ऑक्शन लगता ही रहता है। तो ये देखिए टाइम देने की चीजें हैं, जितना आप टाइम देंगे उतना आप इस चीज को अच्छे से समझ पाएंगे। तो आइए आप अब प्रोडक्ट के तरफ चलते हैं। तो ये इसमें देखिए बहुत सारे यूज मोबाइल फोन हैं जैसे, और बहुत सारे न्यू जैसे I-Phone हो गया, और बहुत सारे लैपटॉप हो गए, और उसके बाद में ब्लूटूथ स्पीकर हो गया, एयरपॉड हो गए, उसके बाद में बहुत सारा मोडम आया हुआ है जो राउटर वगैरह होता है। देखिए खास करके जो एयरपोर्ट पे प्रोडक्ट मिलता है वो Electronics और Garments और जो फैशनेबल प्रोडक्ट है वो चीज़ आपको एयरपोर्ट पे देखने को मिलेंगी। तो इसमें बहुत सारा देखिए जैसे कि ये वाईफाई स्मार्ट प्लग है, यूएसबी है, हार्ड ड्राइव है, फिटनेस ट्रैकर है, बहुत सारे स्मार्ट वॉच है, बहुत सारे ये जो नेटवर्क के बहुत सारे प्रोडक्ट हैं, बहुत सारे एलसीडी, एलईडी, बहुत सारे Garments और बहुत सारे। देखिए ये एक शुरुआत है और इस तरह से आपको बहुत सारा इन्फॉर्मेशन मिलता रहेगा हमारी तरफ से। और यदि आप एक रजिस्टर्ड हैं और ख़ास करके यहाँ से हैं, देखिए एयरपोर्ट का ऑक्शन जो होता है इतना बड़ा नहीं होता है कि बहुत दूर से लोग आए। यदि आप आसपास के हैं और एक छोटे दुकानदार हैं, आप शॉपकीपर हैं तो ही जाएं, क्योंकि आप एक शॉपकीपर हैं तो ही आप उसका फ़ायदा उठा पाएंगे। अगर आप शॉपकीपर नहीं हैं तो बस टाइम भी वेस्ट करेंगे, आपके पास जीएसटी नहीं होगा, फिर उस हिसाब से आप बाय करेंगे तो आपको सेल करने में भी प्रॉब्लम हो सकती है। तो इसलिए मैं कहता हूं कि यदि आप एक शॉपकीपर हैं, आपके पास जीएसटी है तो ही आपके लिए ये बेनिफिट है। तो दोस्तों ये आप माल 17 तारीख को देख सकते हैं, सुबह के 10 बजे से शाम के 4:30 बजे तक। ध्यान रहे इस टाइमिंग में कभी भी बदलाव आ सकता है। आप यदि हमारे क्लाइंट हैं तो पहले हमें कॉल करें जाने से पहले, क्या सर आज हो रहा है, हम एक बार पर डे सुबह में कंफर्म कर लेते हैं कि क्या ये हो रहा है, क्योंकि कई बार उसको पोस्टपोन कर दिया जाता है और टर्म्स कंडीशन में क्लियर लिखा हुआ है कि वो कभी भी किसी भी ऑक्शन को पोस्टपोन कर सकते हैं या आपके खरीदने के बाद भी उसको कैंसिल किया जा सकता है। तो दोस्तों ये सारी सावधानियां आपको बरतनी होती है और खरीदने से पहले हम लोग प्रॉपर ट्रेनिंग देते हैं, आपका रजिस्ट्रेशन कराते हैं ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो। ये एक रास्ता है जिस पे आपको चलना है, कोई आपको गाइड करेगा, बेटर वे में चलेंगे, नहीं तो आपको ठेस लगेगी, बुद्धि बढ़ेगा, आप कर पाएंगे। ऐसा नहीं कि आपको हमारी जरूरी है, आप खुद से भी कर पाएंगे। लेकिन देखिए जहां तक मैं आपको बता दूं, अभी 2 दिन पहले हमने क्लाइंट का रजिस्ट्रेशन, रात को कॉल आया और हमने रजिस्ट्रेशन किया और उन्होंने बताया कि सर किसी का कॉल आया है कस्टम स्टेशन से कि कस्टम का के तरफ से कॉल आया है कि हम ऑक्शन लगा हुआ है, तो ध्यान रखिए कस्टम कभी भी कॉल नहीं करता है कि ऑक्शन लगा हुआ है आइए आप माल खरीदिए। हमेशा से इसका एक जो प्रोसीजर है उसको फॉलो किया जाता है और इसकी एडवर्टाइजिंग भी दी जाती है न्यूज़पेपर में, और भी जरिए हैं एडवर्टाइजिंग के, वहां से भी आप इंफॉर्मेशन निकाल सकते हैं। और यदि आप रजिस्टर्ड हैं तो आपके पास मेल तो आता ही रहेगा। तो बाद में पता चला जो हमारे क्लाइंट को कॉल गया था उन्होंने दो लाख रुपए की डिमांड करी थी कि दो लाख रुपए हम कमीशन लेंगे और विजिट करने के लिए उनसे पचास हजार रुपए मांगा गया। मैंने क्लाइंट का नाम रिवील नहीं किया है, यदि क्लाइंट मुझे परमिट करते हैं और वो बोलते हैं, उनका रिकॉर्डिंग भी है जैसा कि क्लाइंट ने बताया है, अगर ऐसा होता है तो हम रिकॉर्डिंग भी रिवील करेंगे अगर हमारे क्लाइंट परमिट करते हैं तो। तो दोस्तों इस तरह के लोगों से सावधान रहिए। हमारा कोई ऐसा ये कमीशन का काम नहीं है, हम आपसे एक जेन्युइन चार्ज लेते हैं। हमारा ऑफिस है, हमारा पूरा स्टाफ है, हम एक जेन्युइन चार्ज लेकर के आपको एक रास्ता दिखाते हैं और एक आपको एक सही मतलब डिसीजन लेने के लिए आपको प्रोत्साहित करते हैं। बाकी देखिए हमारा कोई काम नहीं है कि हम मतलब ये हम माल आपको दिला देंगे, नहीं, हम आपको मेहनत करना सिखा रहे हैं। देखिए आप ही को मेहनत करना है, जाके प्रोडक्ट आपको देखना है, चूज आपको करना है, सेलेक्ट आपको करना है, फिर पेमेंट करना है। तो ठीक जैसा कि आपने अभी तक वीडियो देखा है इसी तरह का ऑप्शन होता है। जाइए, जा करके देखिए और आप देख करके माल खरीदिए। तो जो भी ये फोटो वीडियो दिखाया गया है ये सब आपके एक नॉलेज के लिए दिखाया गया है, ये पुराने फुटेज हैं। तो आप किसी भी प्रोडक्ट का वीडियो और फोटो देख करके डिसाइड ना करें। अगर आपको प्रोडक्ट खरीदना है तो पहले ऑक्शन में जाएं, विजिट करें और देख करके ही माल को खरीदें। तो दोस्तों जुड़े रहिए हमारे साथ, देखते रहिए India Import Export. जय हिंद, जय भारत।